सीएम केसीआर ने विधानसभा के मंच पर केंद्र सरकार की आलोचना की। विधानसभा में बजट बैठकों के तहत मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने सदन में हुई चर्चाओं को झंडे दिखाकर रवाना किया। उन्होंने कहा है कि देश में हालात खराब है और देश के हालात पर लंबी चर्चा की जरूरत है। सीएम ने चिंता जताते हुए कहा है कि आजादी के 75 साल बाद भी स्थिति जस की तस बनी हुई है।
विधानसभा में करेंसी एक्सचेंज बिल पर बहस के दौरान सीएम केसीआर ने प्रधानमंत्री मोदी का मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा है कि बिना तथ्य बताए मोदी की संसद में तारीफों की बौछार हो रही है। उन्हें सुनकर भी गुस्सा आ रहा है और जब तक सब पता चलेगा तब तक वह पूर्व प्रधानमंत्री हो चुके होंगे। अतीत में तिरुमला रायु नाम का एक राजा था। उसकी एक ही आंख थी। इसको लेकर वह हमेशा चिंतित रहते थे। उसी राज्य में एक कवि थे। यह गरीब था। वह राजा से सहायता प्राप्त करना चाहता था। हर कोई यही सलाह देता कि उसकी खूब तारीफ की जाए। यद्यपि कवि को यह पसंद नहीं आया, फिर भी एक दिन उसने राजा की प्रशंसा की और एक कविता सुनाई और कहा, जब आप अपनी पत्नी के साथ होते हैं तो आप तीन आंखों वाले शिव होते हैं। इसका मतलब है कि आपकी पत्नी दो आंखों के साथ आपकी तीसरी आंखें है। जब आप अपनी पत्नी के साथ नहीं होते हैं तो आप राक्षसों के स्वामी शुक्राचार्य की तरह होते हैं। यदि आपके पास वह एक आंख भी नहीं है तो क्या आप किसी से कम है? धृतराष्ट्र जो कौरवपति है, एक व्यक्ति के रूप में आपकी प्रशंसा करेंगे। केसीआर ने कहा और सभा में हंसी फूट पड़ी। अब संसद में भी प्रधानमंत्री मोदी की इसी तरह तारीफ की जा रही है और मजाक बनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री केसीआर ने कहा है कि देश को बर्बाद करने वाली बीजेपी सरकार के लोग भजन गाएंगे और 2024 के बाद केंद्र में उस पार्टी की हुकूमत खत्म हो जाएगी। उन्होंने स्वतंत्र भारत के 75वें वर्षों में नरेंद्र मोदी को सबसे अक्षम प्रधानमंत्री बताया। उन्होंने पिछले 9 साल से केंद्र के खराब प्रदर्शन की आलोचना की। वे रविवार को विधानसभा में मुद्रा विनिमय विधेयक पर हुई बहस के जवाब में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि भाजपा इसीलिए मैदान में उतरी है क्योंकि कांग्रेस देश में फेल हो गई है। उन्होंने कहा है कि मोदी से तेलंगाना पर संकीर्तनता और राजनीति से बचने और बकाया धनराशि देने का अनुरोध कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अगर उन्होंने सहयोग किया तो वे केंद्र को सहयोग करेंगे। उन्होंने कहा है कि उनकी सरकार तेलंगाना में 2 बार जीत चुकी है और यह जनता की जीत है। उन्होंने कहा है कि विनम्र वर्ग के लोग अगले चुनाव में अपनी पार्टी के लिए वोटों की बाढ़ ला देंगे, जबकि बीजेपी को एक भी वोट नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में 1 मिनट भी बिजली नहीं जाएगी और 16,000 मेगावाट की मांग होने पर भी बिजली निर्बंध मिलेगी। मोदी जीत गए अगर उन्होंने कांग्रेस से परे कुछ करने के लिए वोट दिया, लेकिन देश की जनता हार गई। उन्होंने कहा है कि भारत 2023 से 24 तक 5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बन जाएगा। यह 3.3 ट्रिलियन तक पहुंच गया। यह चीन, जापान और जर्मनी की तुलना में बहुत कम है।
मंत्री हरीश राव ने कहा है कि जीएचएमसी के तहत 1500 आशा पदों के लिए इसी महीने की अधिसूचना जारी की जाएगी। बस्ती दवाखानों में जल्द बायोमेट्रिक सिस्टम लागू किया जाएगा। पता चला है कि बस्ती दवाखानों में अब तक 1 करोड़ लोगों को सेवाएं मिल चुकी है।
मंत्री हरीश राव ने विधानसभा सदस्यों द्वारा पूछे गए सवालों के जवाब दिए। उन्होंने कहा है कि गरीबों की सुविधा के लिए बस्ती दवाखानों के कार्य दिवसों में परिवर्तन किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि अब से वे शनिवार को छुट्टी दे रहे हैं और रविवार को काम करेंगे।
भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय ने कहा है कि विधानसभा में सीएम केसीआर द्वारा कही गई सभी बातें असत्य है। उन्होंने कहा है कि वे यह साबित करने के लिए तैयार है कि केसीआर ने जो कहा वह झूठ है। उन्होंने चुनौती दी है कि क्या केसीआर इस्तीफा देने के लिए तैयार है।
उन्होंने भाजपा प्रदेश कार्यालय में मीडिया कॉन्फ्रेंस कर अपनी बात रखी। उन्होंने कहा, मुख्यमंत्री ने पवित्र सभा में झूठ बोलकर लोगों को विश्वास दिलाने की कोशिश की। उनके बयानों से विधानसभा गदगद हो गई। सदन में वे केवल प्रधानमंत्री मोदी को कोसने लगे। केसीआर बजट पर एक शब्द भी नहीं बोले, लेकिन प्रधानमंत्री की तुलना में क्या हम किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में बात कर सकते हैं जो घर में नहीं है? अगर वह इस तरह की बात कर रहे हैं तो क्या उन्हें स्पीकर को रोक देना चाहिए? उन्होंने कहा है कि वह अभी भी 100 बार इस्तीफा देंगे। उसने जो कुछ भी कहा वह सब झूठ था। हम उन्हें साबित करने के लिए तैयार है, इस्तीफा देने को तैयार है। केसीआर दिनांक और समय निश्चित करें। लोग केसीआर के झूठ पर हंस रहे हैं। 3 साल में भारतीय अर्थव्यवस्था तीसरे स्थान पर जा रही है और राज्य की वित्तीय स्थिति क्या है? कर्ज क्यों है? कृष्णा नदी पर प्रोजेक्ट क्यों नहीं बनते? क्या आप सिंगरैनी का निजीकरण नहीं करने की शपथ लेंगे? वे निजीकरण के नाम पर एक बच्चे को नेता बनाने की कोशिश कर रहे हैं। भाजपा पार्टी की गतिविधियां सिंगरैनी के पैसे से नहीं चल रही है। राज्य के लोग दूसरे राज्यों में क्यों जा रहे हैं? प्रोजेक्ट से लेकर जमीन की बिक्री तक सब भ्रष्ट है। मोदी सरकार 150 देशों को वैक्सीन एक्सपोर्ट कर चुकी है। आपने तेलंगाना से नाता तोड़ लिया है। आपने प्रदेश को कर्जदार बना दिया है। प्रदेश की जनता से माफी मांगे। बंडी संजय ने आलोचना की है कि वे भूल गए हैं और बार बार इटेला के नाम का उल्लेख किया है।
कांग्रेस विधायक दल के नेता मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने आलोचना की है कि केंद्र सरकार कुछ लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए मुनाफे वाले सार्वजनिक उपक्रमों को बेच रही है। उन्होंने विधानसभा में मुद्रा विनिमय विधेयक पर बहस के दौरान यह बात कही।
उन्होंने कहा है कि केंद्र तेलंगाना को पानी के आवंटन में देरी कर रहा है। उन्होंने मांग की है कि केंद्र और राज्य सरकारें खाड़ी श्रमिकों के कल्याण के लिए धन आवंटित करें। उन्होंने आलोचना करते हुए कहा है कि केंद्र सरकार रोजगार गारंटी योजना का फंड कम कर गरीबों के पक्ष में काम कर रही है। वे जल्द से जल्द बंजर भूमि को टाइटल देना चाहते हैं। उन्होंने कहा है कि आदिवासी कुओं को प्रदूषित करने वाले अनियंत्रित कार्यों को रोका जाना चाहिए। सरकार को पूर्व में आवंटित भूमि को वापस नहीं लेना चाहिए। उन्होंने कपास किसानों के साथ न्याय करने और उन पर सीसीआई खरीदने के लिए आगे आने का दबाव बनाने को कहा। ग्राम पंचायतों को समय पर राशि जारी की जाए। उन्होंने जल्द से जल्द गरीब लोगों को 100 गज जगह देने के लिए जीवो लाने को कहा।
वे बेरोजगारी भत्ता देना चाहते हैं। वे अल्पसंख्यकों के लिए 13% आरक्षण लागू करना चाहते हैं। उन्होंने सुझाव दिया है कि मुख्यमंत्री केसीआर को नेहरू की तरह एक राजनेता के रूप में कार्य करना चाहिए और किसी के प्रति पक्षपात नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा है कि प्रगति और ज्ञान से प्रदेश का विकास होगा। उन्होंने सुझाव दिया है कि कुछ पार्टियां भावनाओं को भड़काने का काम कर रही है और ऐसी स्थितियां नहीं आनी चाहिए।
कांग्रेस एमएलसी जीवन रेड्डी ने कहा है कि तेलंगाना सरकार देश में अलोकतांत्रिक राज्य बनी हुई है। बुराई यह है कि बजट की बैठकें सिर्फ 7 दिन चलती है। जीवन रेड्डी ने कहा है कि इस बात को लेकर संशय है कि बजट बैठकें केंद्रीय बजट पर जारी है या राज्य के बजट पर। YSRTP प्रमुख YS Sharmila ने कहा है कि यह बियर का तेलंगाना है और बार का तेलंगाना है। शर्मिला ने गुस्से का इजहार करते हुए कहा है कि केसीआर बहुत बड़े फ्रॉड है, वह सिर्फ वोट के लिए काम करते हैं। उन्होंने कहा है कि लोगों को सुनहरा तेलंगाना दिखाया गया है।
बंगारू तेलंगाना में 16 लाख किसान डिफॉल्टर रह गए हैं। आरोप है कि कृषि के लिए सब्सिडी योजनाओं को बंद कर दिया गया है और फसल नुकसान के मामले में 1 रुपए का मुआवजा भी नहीं दिया गया है। शर्मिला ने कहा है कि कश्तकार किसान नहीं होता। उन्होंने कहा है कि बेरोजगार के साथ धोखा किया गया है और उनकी आंखों के सामने 1.91 लाख नौकरियां खाली होने के बावजूद दूसरे कार्यकाल में एक भी नौकरी नहीं भरी गई। पत्र लिखकर उन्होंने कहा है कि कई बेरोजगार लोग आत्महत्या कर रहे हैं।
तेलंगाना विधानसभा का सत्र समाप्त हो चुका है। सीएम केसीआर के भाषण के बाद स्पीकर पोचारम श्रीनिवास रेड्डी ने बैठक अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी है। विधानमंडल का बजट सत्र कुल 56.25 घंटे तक चला।
इसी महीने की 3 तारीख को तेलंगाना बजट बैठक की शुरुआत गवर्नर के भाषण से हुई। वित्त मंत्री हरीश राव ने इसी महीने की 6 तारीख को विधानसभा में बजट पेश किया था। इसके बाद सदन ने राज्यपाल के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव कर चर्चा की।
बंदा प्रकाश ने कहा है कि उन्हें विधान परिषद का उपसभापति चुने जाने पर खुशी है। उन्होंने कमजोर वर्ग के एक बच्चे को विधान परिषद का उपसभापति बनाने के लिए केसीआर को धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा है कि उन्हें जो जिम्मेदारी दी गई है उसे वे लोकतांत्रिक तरीके से निभाएंगे। उन्होंने कहा है कि वह अध्यक्ष के सुझाव को और निर्देश के अनुसार बैठक का संचालन करेंगे।